क्रिटिकल आप डॉक्टर हैं जो कि icu के एक्सपर्ट हैं आप, कब जरूरत पड़ती है icu की?
देखिए, इंटेंसिव केयर यूनिट, मैं नब्बे की आपको पहले बात बताता हूँ। जब हम उस समय करते थे तो लोगों को ये लगता था ventilator दिया और आदमी भगवान के पास गया।
गैस अब ला दिया नलकी तो गए,
समय बदला, ऑक्सीजन लगा दिया तो दिक्कत है, इसलिए आप पिक्चर में भी देखोगे कि उस चीज़ को बड़ा रूपांतर किया गया।
हाँ जी।
लेकिन समय ने यह सिखाया है कि अगर ठीक समय पे आप इसका इस्तेमाल करें, ये रेस्पिरेटरी फेलियर का ट्रीटमेंट है ventilator.
हम्म।
लेकिन जब आप icu की बात करते हैं या क्रिटिकल केयर की बात करते हैं या इन आईटीयू की जिस तरह से बात करते हैं, इसका मतलब ये है कि किसी भी मरीज के, किसी भी औरत, आदमी या बच्चे के अगर कोई ऑर्गन है वो काम नहीं कर रहा है या उसको दिक्कत है तो उसको क्लोज मॉनिटरिंग की ज़रूरत है।
हम्म।
तो हम क्या उस पेशेंट को अगर वो डिटीरिएट करने की क्षमता में है, क्या हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं कि नहीं? वो एक इंडिकेशन। दूसरा, अगर किसी को भी किसी तरह का रेस्पिरेटरी फेलियर है तो icu चाहिए। इसी तरह से अगर किसी को हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम हुई है, हार्ट अटैक हुआ है या आपका हार्ट फेल हुआ है या सांस दमा एकदम बहुत तेज चढ़ गया है, क्लॉट आ गया है, तब हम उनको icu में लेते हैं। इसी तरह से अगर किसी की ऑपरेशन हो रहा है, बड़ा ऑपरेशन है, लंबा चौड़ा ऑपरेशन है और हमको बहुत क्लोज निगरानी रखनी है, फिर हम icu में लेते हैं। और किसी तरह की भी ऑर्गन सपोर्ट है ऑर्गन फेलियर के अंदर, फिर हम icu में लेते हैं।
icu में
अभी हमने भारत सरकार की ओर से, जिसमें मैं भी मेंबर था टास्क फोर्स का, गाइडलाइंस रिलीज की है कि किन को हमको icu में लेना है और किन को, क्योंकि आजकल इस समस्या का दुरुपयोग बहुत हो रहा है।
हम्म। हम्म।
उपयोग तो हो रहा है, लेकिन क्या हो रखा है कि हमारे डॉक्टर्स भी अवेयर नहीं है, मेडिकल प्रोफेशनल्स भी अवेयर नहीं है और आम जनता भी अवेयर नहीं है।
हम्म।
मान लीजिए अगर किसी को कोई बीमारी है, नब्बे साल के बुजुर्ग को दिक्कत है, उसको ब्रेन अटैक आ गया, उसके अंदर उसके, उसको केयर चाहिए, लेकिन हमें पता है कि इसने रिकवरी नहीं होना है,
हम्म। जी बिल्कुल। अब पता है भाई टाइम आ लिया, हम्म।
उसको icu में लेके हम एक और आदमी है जो चालीस साल का रोड साइड एक्सीडेंट है, उसको कैसे डिनाई करें?
हम्म।
इसी तरह से मल्टीपल ऑर्गन फेलियर्स हैं patient, आउटकम प्रोबेबिलिटी
बहुत कम है,
लेस देन टू परसेंट, थ्री परसेंट है, जिसको हम फ्यूटिलिटी ऑफ केयर।
हम्म।
दूसरे इंस्टीट्यूशन से कहेंगे जी आप शिफ्ट करिए।
आपको मरीज के तो अटेंडेंट के लिए तो सब कुछ है, लेकिन आपका रिसोर्स लिमिटेड है, आपका रिसोर्स बहुत एक्सपेंसिव है, किसको प्रोवाइड करेंगे आप?
हम्म।
तो इसलिए हम उसके लिए गाइडलाइन लेके चलते हैं कि अगर आपके पास एक बेड है, तीन आदमी है, तो कैसे लोगे आप? वो एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया, किसको लेना है।
नर्स किसको लेते हैं?
अब ये तो नहीं कह सकते मेरा पसंद है मैं लूँगा, नहीं, आपके पास क्राइटेरिया होते हैं, गाइडलाइंस होती है, हेल्प होती है कि अगर मैं लूँगा इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है बचने, क्योंकि जो भी ट्रीटमेंट आप icu में देते हैं, जो भी ऑर्गन सपोर्ट देते हैं, वो टेम्परेरी है।
हम्म। हम्म।
अल्टीमेटली शरीर को अपने आप को संभालना है और फिर आगे चलना।
हम्म।
अगर आपका रेस्पिरेटरी फेलियर है, ventilator का मतलब ये है, सिंपल भाषा में ये ब्रिज थेरेपी है, ये सपोर्टिव थेरेपी है।
हम्म।
प्राइमरी डिजीज जिसने रेस्पिरेटरी फेलियर किया, जब तक वो ठीक नहीं होगी इसका कोई फायदा नहीं।
अच्छा।
जिस तरह से गुर्दे खराब हो जाते हैं तो हम डायलिसिस करते हैं, डायलिसिस तब तक चलती रहती है जब तक गुर्दे ठीक नहीं हो जाते, नहीं तो हम किडनी का प्रत्यारोपण करते हैं, किडनी ट्रांसप्लांट करते हैं।
हम्म। ठीक बात।
सो सिंपल भाषा में जिस आदमी के ऑर्गन डिसफंक्शन हो, लाइकली ऑफ रिकवरेबल चांसेस हो, मेजर सर्जरीज हो या सर्जरी में कोई कॉम्प्लिकेशंस हो उनको, और जिसके अंदर सिंपल भाषा में डिजीज से recovery possible and there is no futility of care. लेकिन अगर आपकी फ्यूटिलिटी ऑफ केयर है, एंड स्टेज डिजीज है और आपने उसको एस्केलेट नहीं करना है, और तो और हमने उस गाइडलाइन में यहाँ तक कहा है कि अगर आदमी ने होशो हवास में ये लिख दिया कि मुझको icu में नहीं जाना, मुझको ventilator नहीं जाना, तो आपको उसका सम्मान करना पड़ेगा।
क्या?
और भारत सरकार की जो गाइडलाइन आई है, फर्स्ट टाइम इस चीज़ का मेंशन किया है, उसको हम एडवांस डायरेक्टिव कहते हैं।
जी जी। अच्छा, लास्ट सवाल डॉक्टर साहब, लंग्स इम्प्लांट की भारत में क्या स्थिति है अभी?
देखिए, लंग ट्रांसप्लांटेशन अब ग्रेजुअली पिकअप है, लास्ट वाला चीज़ हुई है। पहले साउथ में कुछ एक इंस्टीट्यूशंस में हो रहा था, चेन्नई में हो रहा था, कोयम्बटूर में शुरू हुआ, अब हैदराबाद में हो रहा था, अब अपने एनसीआर में भी शुरू हो गया।
हम्म।
ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ने को किया है शुरू, कुछ एक हुए वहाँ पे, मेदांता हॉस्पिटल में भी शुरू हुआ है अभी, वो कर रहे हैं, डॉक्टर अमित कुमार की टीम है वहाँ पे। ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट में हमारे कुलीग्स हैं, फ्रेंड्स हैं, वो भी लगे हुए हैं। पीजीआई चंडीगढ़ में भी एक बार किया था, लेकिन उसके बाद दिक्कत हुई थी। अब संभावनाएं पहले से बेहतर है और मैं उम्मीद करता हूँ आने वाले टाइम में और बढ़ेगी।
सक्सेस रेशो कितना है?
सक्सेस रेशो जब शुरू हुआ था, इस समय लगभग हमारी 80% के 70 से 80% सक्सेस रेशो है।
अच्छा।
क्राइटेरियाज वेल लेड है, गाइडलाइंस वेल लेड है। अब एक्सपर्टाइज, क्योंकि जब एक जगह शुरू हो चुके हैं अब तो धीरे धीरे हमारे पास एक्सपर्टाइज बढ़ रहा है और हम उम्मीद करते हैं कि और सेंटर्स भी इसमें हमारे हमारी भी कोशिश है, लेकिन हमारी जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो हमारे पास
अच्छा, कि रोहतक में भी आई है इसमें।
एडिक्वेट फैकल्टी का ना होना है, जिसके कारण हम अपने आप को रोके बैठे हैं।
हम्म।
अगर हमारे पास फैकल्टी का एडिक्वेट नंबर हो तो आ, ये हमारे लिए इस समय स्वर्णिम है, क्योंकि उधर से डॉक्टर लोचब साहब हैं, इधर से हम हैं, तो क्योंकि कार्डियोथोरेसिक के साथ मिलकर करना है हमको, और टीम भी हमारी तैयार है, और ऑर्गन स्टेट ऑर्गन अथॉरिटी भी रोहतक आई हुई है। तो लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है, आपको इन चीज़ों को पूरा करने के लिए पूरा एक ज़बरदस्त इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, वो हमको थोड़ा रिफाइन करना है, थोड़ा ऐड करना है, और सबसे इम्पोर्टेंट ह्यूमन रिसोर्स है जो हमको चाहिए, जो हमको करना।
अच्छा। हम्म।